हेलो गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स हमने यस्टरडे को क्या पढ़ा था? वोवेल्स एंड कॉन्सोनेट्स पढ़ा था, है ना? आज हम क्या पढ़ेंगे? आज हम ए और ए एन का यूज़ कहाँ किया जाता है उसके बारे में पढ़ेंगे, है ना? ए का यूज़ किस जगह किया जाता है और ए एन का यूज़ किस जगह किया जाता है, हम आपके ये इस बारे में पढ़ेंगे। अब क्या दिखा है यहाँ पे? A is used with those words which begin with a consonant sound. Consonants are, consonants कितने होते हैं ये आपको मैंने बताया था ना कल कि ट्वेंटी वन तो क्या होते हैं कॉन्सोनेट्स होते हैं, वोवेल्स क्या कितने होते हैं फाइव होते हैं, ठीक है। इस तरह से अब आपके यहाँ पे देखो ये जो वोवेल्स वर्ड्स निकाल देते हैं उसके बाद जो है ना अल्फ़ाबेट में वर्ड्स बचते हैं उन्हें कॉन्सोनेट्स कहा जाता है। अब आप मैंने कुछ एग्जाम्पल लिखे हैं, देखो ये देखो, use of A and A is used with those word which begin with a consonant sound. E का यूज़ कहाँ होता है? जहाँ कॉन्सोनेंट साउंड होता है, यानी कि आपके जो ये वर्ड दे रखे हैं, ये वन टू थ्री इस तरह से एट वर्ड दे रखे हैं, उन सेंटेंस या उन वर्ड में क्या होता है, जब फर्स्ट वर्ड जो होता है वो फर्स्ट लेटर क्या होता है, कॉन्सोनेंट वाला होता है, यानी ए ई आई ओ यू, ये तो सारे वोवेल है, प्लस ये तो सारे वोवेल और उसमें प्लस ट्वेंटी वन कॉन्सोनेंट मिला, ठीक है। अब वोवेल को निकालने के बाद जो है ना अल्फ़ाबेट में ए बी सी डी बचती है, उसे क्या कहा जाता है, कॉन्सोनेंट कहा जाता है। तो ए के बाद बी, बी के बाद सी, डी, फिर ई इसमें आ जाता है तो एफ जी एच, फिर आई इसमें आ जाता है। तो इस तरह से वोवेल्स निकलने के बाद अलग कॉन्सोनेंट रह जाते हैं। तो अब बी किस में आता है, कॉन्सोनेंट्स में आता है, तो हम बी के आगे क्या लगा देंगे, ए, ए बलून, ठीक है। इसी तरह से टी भी कॉन्सोनेंट में आता है क्योंकि वोवेल में टी नहीं आ रहा है, तो इसके आगे भी क्या लगेगा, ए। जब किसी भी वर्ड का फर्स्ट लेटर क्या हो, कॉन्सोनेंट हो, फर्स्ट लेटर कॉन्सोनेंट्स वाला हो, तो उसके आगे क्या लगता है, ए। अब ये देखो के सी पी एस बी आर, तो ये सारे कौन से वर्ड है, कॉन्सोनेंट वाले वर्ड है ना। तो इस तरह से इनके आगे क्या लग जाएगा, ए, ए का यूज़ हो जाएगा। A car, a pencil, a shoes, a bird, a rat. अब ये वर्ड कौन से है आपको पता है, वोवेल है, फाइव वोवेल होते हैं, बाकी के जो वर्ड होते हैं वो कॉन्सोनेंट होते हैं और ये सारे कॉन्सोनेंट में। अब इसमें देखो कोई भी है ए वाला वर्ड दिख रहा है, कोई भी ई वाला वर्ड दिख रहा है, या कोई भी आई वाला, ऐसा कुछ भी वर्ड नहीं दिख रहा है, इसलिए हमने यहाँ पे सब तरफ ए ए लगा दिया। अब बचा ए एन, ए का यूज़ तो पता चल गया ना आपको, जहाँ पे कॉन्सोनेंट्स वाले वर्ड के, यानी जहाँ पे फ़र्स्ट लेटर कॉन्सोनेंट वाला हो तो उसके आगे क्या यूज़ होता है? ए यूज़ होता है। जहाँ पे फ़र्स्ट लेटर कॉन्सोनेंट हो, वहाँ पे ए का यूज़ होता है। इसी तरह से अब ए एन का यूज़ कहाँ होता है? A N use with those word which begin with a vowel sound. जहाँ पे फ़र्स्ट लेटर किसका? वोवेल का हो। जैसे ई किसमें आ रहा है? वोवेल में आ रहा है तो यहाँ पे क्या लग जाएगा? ए एन ठीक है, इसी तरह से ओ किसमें आ रहा है? ये भी वोवेल में आ रहा है यहाँ पे देखो तो इसके आगे भी ए एन लग जाएगा। इसी तरह से ये क्या लिखा O W L owl means उल्लू होता है तो ओ भी ओ ओ किसका लेटर है? वोवेल वाला है ना? तो जब भी वोवेल वाले लेटर से कोई वर्ड चालू हो रहा हो तो उसके आगे ए एन लगेगा, जैसे आई है तो आई भी वोवेल में आता है, इसके आगे भी ए एन। तो जितने भी वोवेल वाले लेटर से कोई वर्ड हो चालू होता है तो उसके आगे ए एन लगता है, और जहाँ पे भी कॉन्सोनेंट लेटर से कोई वर्ड चालू होता है तो उसके आगे ए लगता है। तो आपको ए और ए एन का यूज़ तो अच्छे से पता चल ही गया होगा कि ए एन का यूज़ कहाँ किया जाता है और ए का यूज़ कहाँ किया जाता है, ठीक है। तो ये मैंने आपको आप फिलअप कर दिया है, आपके बुक्स में ही मैंने है ना होमवर्क लिखा था ये, तो इसका मैं फ़ोटो सेंड कर दूँगी। अब ये देखो ऑरेंज, एग, आउल, ये सारे क्या वर्ड है? वोवेल वाले वर्ड है ना, ओ, फिर ई वोवेल में आता है, ओ वोवेल में आता है, इस तरह से आई वोवेल में आता है। तो इन सब के आगे क्या लगा रखा है? ए एन लगा रखा है, इसी तरह से, है ना। और ये सारे कॉन्सोनेंट वाले वर्ड है ना, देखो ए वोवेल में आ गया तो बी सी डी, फिर ई है ही नहीं, एफ जी एच आई है ही नहीं, जे के एल एम एन ओ है नहीं, P Q R S T U है ही नहीं, V W X Y Z. इस तरह से ये कॉन्सोनेंट है जो कितने कॉन्सोनेंट्स ट्वेंटी वन होते हैं और वोवेल फाइव होते हैं। अब देखो ये कॉन्सोनेंट लेटर से अगर कोई वर्ड चालू हो रहा है तो इसके आगे क्या लग रहा है? ए ए ए, इस तरह से। तो आपको ए एन का यूज़ पता चल गया। मैं आपको इस तरह से आपको आपकी बुक में भरना है ये कॉन्सोनेंट से, तो ए, फिर ए, ए एन, ए एन क्यों आया? क्योंकि आई वोवेल्स में आता है, फिर ए, ए एन, ए। तो ये आपको आपकी बुक में फिलअप करना है और इसका जो होमवर्क है वो मैं आपको सेंड कर दूंगी, है ना। फिर ये A N, A, A, a bird, bird कहाँ दिख रहा है आपको? A bird, an owl, an egg, a kite, a shoe, an aeroplane. तो ये आपके मैच the following और फिलअप भी हो गए हैं। होमवर्क जो है मैं आपको सेंड करूंगी कि आपको नोटबुक में क्या करना है, तो आप सभी वो होमवर्क करके और मुझे वापस क्या करें उसका है ना फ़ोटो खींच के सेंड करें। Okay, thank you.